जो अन्वर में, मैं यह सोच रहता है कि यह हनुमान जिन्दे है, पुरे जिन्दगी भना की कुना में क्यों सुखा आज़ता है तो कोई बज़य होती है, कोई आदमी अपना पूरे जिवन के लिए इतना काम कर दिया, इसलिए मैं अपना पूरा जिवन आपको समर्दिक चार रहा हूं। लेकिन यहां समर्दपन की बज़य समझनी आई। और अपी तिन दिन पहले अलवर में योगी जी ने कहा कि वो दलि थे, आदिवासी थे और जो रामभक्त है वो पीज़िपी को बोट करें। मैं सब्सक्राइब कोई में अलगलक पार्टी के लोगे हैं। हो सकता एक पार्टी में पार्टी के जादे हो। मैं मेरा मक्साद से वो हाथ कर दो है। मैं से वाद इसके कहा हूं। कि मैं वो उनके, उन्होंने का कि तो रामभक्त जो उनको बोट दे। और चुकी वो रामभक्त है तो उनकी पूरी कम्मूनिटी रामभक्त गोट देद। बही कमसकम बोट तो हमें इमानबारी से कर लेने देजिए। जो भी सरकार हमारे समास के विकास की यूजना है बनाएगी जो भी नेता हमारे समास के लिए दुखदर्थ में खड़े होंगे हमारे समास के लोग उनको गोट देंगे भूले ने देखने लिए हमारे पार्टी का है या बीजेपी कॉंग्रेस का है उनको ये देखना चाहिए कि हमारे हित में क्या है जिस दिन 24 सितंबर 1937 को पुना पैक्ट हुआ उसके रहाद बावाजन बड़े दुखी है और उन्होंने कहा कि आज मेरा मन बहुत जादा दुख्या उची कर रहा है कि मैं बिजली के खंबे को पकटके अपने चांद देना है ये बात उन्होंने क्यों कही था ये जो डबल गूट जो सेफ़े टोरिट्टल मांगा था क्यों मांगा था ये बात आज हमें समझ दा लिए लोग रिजर्व सीट से चुनके तो जाते हैं कईदे में तो तो जार रिफिजर्वेजन कर रहे हैं क्या वो समाज को दोखा नहीं दे रहे हैं क्या समाज के दुख दर्द को उतनी मज़कूतिसे वो संसर्क के अंतर उप जाएं सभाव के अतर उठा रहे हैं जो लोग समाज के दुख दर्द को, समाज के मुद्धों को विधान सम्माव में और संसर में इमानदारी से नहीं उखाते हैं वो द्धागा करते हैं ठोका दे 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 पहले हमारी कमद को दिया चाराजार साल की गुलामी के बाद बड़ी मुश्किल से लुक्रों बाबा साफ इकरचीने आजा थे रया समिरान के माथन से तमाम तरे के अधिकार दिये दीरे दीरे उनके दिए एर्यक्शन की वजह से और उनके दीरे पढ़ने लिकने की जो आजादी हमें बिली उसकी वज़ा से हम लोग धीरे दिरे थोड़े से तर्की के रस्ते पे आगे बढ़ने सुरू ही हुए थी अभी पहुचाता लंदे दूरी तया भी नहीं हुए थी कि तभी जो चालाट लोग है जिन लोगों ने देश में चातियों का निर्मान किया उन लोगों ने बड़े सोची समझी साजिस के तहर जोकि भारत के समिधान भी होते हुए वो लोग रिजर्विशन असानी से कतब नहीं कर सकते वो लोग इस्कूलों में तोबारा से हमारे परवेश पर बंदी से नहीं लगा सकते थे और हमारी जो थोड़ी वो तरक्य ही वो किवर इस्कूलों में पढ़ने से लुग्यान मिला और रेजरवेशन से जो नोत्रिया मिली उससे थोड़ी वो तरक्य हमारे जीवन में आपाई लेकिन उनों में अब से लगवत 40-45 साथ पर पप्लिक स्कूल खोलना से बढ़िया और एक के बाद पप्लिक स्कूल खोलते चले गए और सरकारी स्कूलों को कमजोग करते चले गए हलाक यह होगे कि सरकारी स्कूल में टीचर्स का बाब क्लास के अंदर टीचर नहीं है बैचने की वेवस्था नहीं है पीने के पाने की वेवस्था नहीं है टोइलेट साफ नहीं है अब वो बच्चे क्या करेंगे क्या बनें मेरे इस वज़े से हमारा सरकारी स्कूलों का इ फीज देखिए फीज का इस्ट्रक्चर देखिए अगर आज के डेट में दिल्ली के अंदर हम सब्सक्रारी वो पब्लिक स्कूल जो मिडल दर्जे के हैं बहुत चादा हाई फाई नहीं है अगर मिडल दर्जे के तो पिक स्कूलों की बात करें तो एक बच्चे की पड़ती मह हर परिवार में कम से कम दो बच्चे मां में तो पंदरा से बीस हजार रुपया तो केबल दो बच्चों की पड़ाई के लिए चाहिए हारी बिमारी और घर का खाना खर्चा विजली ये सब अरक हमारे तो 99 परसेंट लोग ऐसे हैं जिनके पूरे परिवार की इंकम पीज़ परिवार में नहीं है तो इन 90 परसेंट लोगों के भूई से का क्या होगेगा तो एक तरफ तो इन्होंने 25 कुछ भोलके हमारे आगे बढ़ने के रास्ते बबंद करें और दूसरी तरफ ये यहां भी संतुष नहीं हुए दूसरी तरफ उन्हीं सो नग्वे के असपास इन लोगों ने ठेकेदारी पर्था सुरू की आउट्सॉर्सिंग सुरू किया और जो हमारे लोग सरकारी मौकी में आजाते थे उस रस्ते को भी उन्हें बंद कर दिया मैं पूछना चाहता हूं क्या उस वक्त लोग सबार राच्चे सबार में हमारे सब्स नहीं थे जब ऐसा हुआ है क्या करें है क्या उन्हें इस मुद्धे को उठाया उसके बाद भी नहीं रुखे उसके आगे की सुनिया आओ उसके बाद एक नद को पिछले से पिछले के कमिसन में फॉर्थ क्लास एंप्रेमेंट को बहुत बहनी आई कि फॉर्थ क्लास एंप्रेमेंट सरकारे नहीं रखेंगी अब आउट्शोर्च से लेगी MTS बोते मुद्धितार्च सर्विस और जो आउट्शोर्च कर दिया है नहीं और हमारे मिल्योंटी में लोग आपके फॉर्थ क्लास में तो इन्होंने हमारा को फॉर्थ क्लास का भ तो इसलिब स्कूलों में कि तरीब तरसा पहले एक पोलिशी ऐसी लागए जिसकी डिमाड पेरेंस में नहीं की उसकी डिमाड ऑपी तीचच स नहीं नहीं की उसकी डिमाड बच्चों नहीं की नो डिटन पोलिशी किसी को भी फिल मत परो पहली से आट मी तक सब को ऐसी पास कर दो और जो पहली से आट मी तक ऐसी पास हो गया और नोवी में करते हैं जो फिरोजर से निकाम दश्कुष जब उस बिचारे ने सिर्फा ही ले कुछ ही बाकी सर्जेट तो छोड़िये अगर उसे कहें कि भी बिमारी की चुपी के एप्लिकेशन हिंदी में लिख दे है और वो हिंदी में भी बिमारी की चुपी के एप्लिकेशन में लिख पाड़ा और नोवी में चला गया और नोवी में उसे एक्जाम पास करना नहीं दूस्कुष बाद आप एमानदारी से पताईए क्या वो एक्जाम पास कर पाएगा तो क्या इन्होंने सरकारी स्कूलों को मजदूर पैदा करने वाली फैक्ट्री में तब दिन नहीं कर दिया उस वक्ट हमारे एंपी एवेल ने कहा थे ये वो बड़ी समस्या है मैं के तो नहीं तो सारे जिन्टाएं हम पाख में करते हैं हमारा तो विकास कर फिक दो ही रच्टा था वह पहले 40,000 साल पहले जि dulu पनाया हमारा सारी property सबको चील लिया और धर्म सालतों भी लिख दिया तो मचूद हो सूदर हो कि तुम्हारा क्या अधिकार नहीं कि तुम्हारा केवल करता रहे उपर के तीलों बढ़नों की सेवा करता है पूरी जिन्दी की सेवा इसेवा पढ़ने में 25 अगर पढ़ोगे लिखोगे तुमने अगर कोई सास्त का या कोई श्रोक भी सुन लिया तो कान में खोलता हुआ सीशा अपना हुआ दिया और जुवान जगर चारें कर दिया किसी स्लोक का तो उसकी जीप कड़वा दी इतना बैर बैरना कर दिया और स्कूल जो भी गुर्कुल होते थे उन पर बंदिस लगा दी भी अच्छुद केटी बंदी किसी ने अगर अपने आप कोई कला सीखी भी दी उसका मुठा कड़वा कड़ा, इसब्सरों कर दो होते, अगर्चुद कर दो तोukan मैं, जेरे तोट। काम कौन करता है खेत में खेती तो फसल हुआने का काम कौन मजदूर करता है मजदूर को ने बड़ी-बड़ी इमार के बनाने का काम कौन करता है संड के फ्लाइवर के बनाने का काम कौन करता है तुम तो पैदाईस ही जानवन मर गया उसको फ्लाइवस की खाल निकाली उसकी जेकेट बनादी, उसके चुते बनादी उसके बैंड बनादी है, अमको पनाएं सिकारे में हैं। आप ने तो देखा कि अब चमड़े में पैसा आने लगा.. चीलिया। क्योंकि ठेका शुठता है हर जिले में करोर रूपे का, जब लगा आपकारोर पर कमाने का टाइम है आपको जानके ताजर होगा मीट का वेपार मैक्सिमल जेहन लोगे लोगे अहीं साथ कितना धोका है हमारे देश में मैं अपने सब्जेक्ट से थोड़ा और आगे निकल गया वापसाता हूँ वावो वोगे आपको पढ़ने का अधिकार नहीं आपको संपत्ती अर्जित करने का अधिकार नहीं चुकि धरम बेस आपकों में बंदिस है तो इस वजए से हमारे लोग लगाता है चार हुजार साल गुलाब रहे और बाबा साही ने जब वोका दिया समीदान के माज़म से सब को समान कर दिया और उस मौके का लाव उठा के हमारे लोगों ने महनुत की अपनी काविये साबित की इस पर वापा साथ भी बात बोल के मैं जो कह रहा था कि कावड़ तो कूट कूट कर भरी है बावाजार को मौका मिला उने भारत का दुनिया का सबसे बैजन समीदान लिख डाला जो इतर कर साथ जो इंदर आप बंडर को मौका मिला तो पाकिस्तान का समीदान लिख डाला अब आले इस प्रोटा में बिद्वर भी बादा नी बनूँगा दो बहुत सारी योजनाए हैं लेकिन मुझे दो मिट दिये लेकिन आप बहार पूछ लेना मैं चानने वाला नहीं हूँ आप बहार आ जाओ और सारी योजना बताने तो जो इलागो किये लेकिन मुझे अब दो मिट पे से भी आदा मिराक ने लेली, एड़ मिटे में बात करें लोगे। लास्ट व लास्ट ही है, दो साथ पहले, हमारी एक बेटी ने, टीना डावी ने, फर्स्ट अटन्ट पे इस तोप कर दिया। हमारे एक लिड़के में पिछले सारी, जेई इमेर के इंदर 360 में से 360 नुपर लागे और पूरे देश का फ़र्ड रिकॉर्ड गना दिया, आज तक अचुप कर दिया। हमारे काभलियत पे कभी प्रस्ट चिल्बत लगाता है। काभलियत हमारे में पूर्प कुट कर रहे है। आज जर्वरत है जो बावा साहिए जो सुर्थ के सेपर्ट रिक्टल जो प्रतक निर्वास अच्छेतर मांगे थे आज समझ आ रहे है। अगर हमारे लोगों को चुनने का रिकार के वल हमारे लोगों को मिला होता। तो कोई जात्ती जो चुनके जाता हुए जोगा रणी करता, अपने समाज के साथ इद्धा भी हुए। वो उनके मुल्कों को मजबूती से उठाता, तुकि उसे डर रहता। अगर काम नहीं करो और ये बार मेरे समाज के लोगें, तो ये चुनके नहीं बेखेंगे आज समझ आगा गाए तो चुकी मेरे दो निट हो गए पिर मोखा मिलेगे तो बात करेंगे, बागी नहीं योजना आप प्लीज मेरे साथ बार मेरे बात नहीं पर जाएंगे कि सारी उजना है किता हुआ है ठीका बहुत हो करने बाद, जैबी, जैबाद